इसकी जो कविता है अपने गंद नहीं बेचूँगा यह कविता हम आज देखने वाले है इसके रश्णाकार है बालकभी पैरागी जी और इसकी लिधा है गेत अब हम देखेंगे अपनी गंद नहीं बेचूँगा यह कविता इस कविता में रश्णाकार में मनुष्य का स्वाविमान यह मत्वोण भावव होता है यह बताने का प्रयास किया है हमें कभी बैरागेजी ने एक फूल के मात्वियों से स्वाभिवान को मुहदवर्ग तेविका प्रयाज किया है स्वाभिवान का मतलब है अपनी ज़त और प्रतिष्टा का ध्यान होना मान अपमान का ध्यान या फिर आत्मा का ध्यान करना इससे तहते है स्वाभिवान वह एक फूल होने के बावजुन किस करकार अपने स्वाविमान की रक्षा करता है यह बताया है रचनाकार में फूल के मार्धन से प्रेहना दी है कि मनुष्य को अपने स्वाविमान की भी रक्षा करना चाहिए क्योंकि स्वाविमान मनुष्य की जिन्दा दिली मानी जाती है इसलिए मनुष्य का स्वाविमान से भी रहना चाहिए यह बताने का पयास इस कवितात्वारा कभी ने की गए और अपनी गंद यानि की स्वाविमान गोता है यह बताने का पयास किया है जो कि फूल के की तरह भी मनुष्य को भी स्वाभिमानी की रक्षा करनी चाहिए यही संदेश हमें देने का प्रयास रशना काम ने इस कविताय के मानुप से देने का प्रयास दिया है